नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Biharinonstopnews में। तो चलिए Bihar की 10 प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं। तो खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपके जिले में कोई भी समस्या है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Bihar के पैंसठ डॉक्टरों के वेतन वृद्धि पर रोक, लापरवाही के बाद विभाग का फैसला। Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग में एक सख्त कदम उठाते हुए राज्य के पैंसठ डॉक्टरों के वेतन वृद्धि पर रोक लगा दी है। Bihar में टीकाकरण महाअभियान के दौरान ड्यूटी से गायब रहने वाले इन डॉक्टरों के ऊपर गाज गिरी है। आपको बता दें कि 18 अक्टूबर को राज्य में टीकाकरण महाअभियान चलाया गया था। इस दौरान राज्य के पैंसठ प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों को गैर हाजिर पाया गया। इस लापरवाही को देखते हुए प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों के वेतन वृद्धि पर रोक लगा दी गई है। जिन डॉक्टरों की वेतन वृद्धि पर रोक लगाई गई है उनमें कुछ शहरी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के प्रभारी भी शामिल हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से इन डॉक्टरों को चेतावनी भी दी गई है। विभाग ने सबसे पहले इन डॉक्टरों को शो कॉज किया था, लेकिन संतोषजनक जवाब नहीं मिलने के बाद आखिरकार इन सभी के एक वेतन वृद्धि पर रोक लगा दी गई है। राज्य स्वास्थ्य समिति ने अपनी रिपोर्ट में कहा था कि 18 अक्टूबर को कोरोना महामारी की रोकथाम के लिए आयोजित टीकाकरण महाअभियान के दौरान ये प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी ड्यूटी से गायब पाए गए। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग ने इन प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारियों से 48 घंटे के अंदर स्पष्टीकरण मांगा था, लेकिन इन पैंसठ चिकित्सा पदाधिकारियों ने निर्धारित समय सीमा के अंदर स्पष्टीकरण नहीं दिया। Bihar में मतगणना के दौरान कई जगहों पर हंगामा, पुलिस को करना पड़ा लाठीचार्ज। Bihar में पंचायत चुनाव की मतगणना के दौरान कई जिलों में हंगामा और लाठीचार्ज की खबरें सामने आई है। गोपालगंज, समस्तीपुर, दरभंगा और छपरा में काउंटिंग के दौरान जमकर हंगामा हुआ। कई जगहों पर तो लोग उग्र हो गए, जिसे खदेड़ने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज भी करना पड़ा। बीते बुधवार को गोपालगंज के थावे डाइट सेंटर पर मतगणना के दौरान जमकर हंगामा हुआ। पुलिस ने नवनिर्वाचित मुखिया समर्थकों पर लाठीचार्ज किया। कुचायकोट के सलेहपुर पंचायत के मुखिया समर्थकों ने पुलिस के साथ हाथापाई की। उपद्रवियों को खदेड़ने के लिए पुलिस को लाठीचार्ज भी करना पड़ा। समस्तीपुर के मोरदीवा काउंटिंग सेंटर के बाहर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। दरअसल प्रत्याशी और काउंटिंग एजेंट जबरदस्ती अंदर घुसने की कोशिश कर रहे थे। पुलिस के मना करने के बाद भी वो नहीं माने तो पुलिस को लाठीचार्ज करना पड़ा। हाईटेक हुआ Bihar विधान परिषद, सदस्यों के लिए लगाया गया टैब। बड़ी खबर राजधानी पटना से है, जहां Bihar विधान परिषद अब आधुनिक सुविधाओं से लैस होने जा रहा है। यहां सदन के सदस्यों के लिए कंप्यूटर टैब लगाया गया है। सदन को डिजिटल करने की दिशा में यह एक महत्वपूर्ण कदम है। मिली जानकारी के मुताबिक सदन शुरू होने से पहले सीएम nitish kumar इसका उद्घाटन करेंगे। आपको बता दें कि Bihar विधान परिषद देश का पहला ऐसा सदन बनने जा रहा है जहाँ सदस्यों के लिए टैब की व्यवस्था की गई है।
इस व्यवस्था को लागू हो जाने से सदस्य बगैर पेपर का इस्तेमाल किए सवाल जवाब कर सकेंगे। इससे सदन की कार्रवाई और ज्यादा आसान हो जाएगी। बताते चले कि आज सदन में सदस्यों को विशेषज्ञों द्वारा डेमो भी दिया गया। उन्हें बताया गया कि आखिर इस टैब का इस्तेमाल कब और कैसे करना है। उम्मीद की जा रही है कि आने वाले दिनों में Bihar विधान परिषद के तरह देश के अन्य राज्यों के सदनों में भी इस तरह की व्यवस्था लागू की जाएगी। Bihar में प्राथमिक शिक्षकों के नियोजन का शेड्यूल जारी, 14 दिसंबर से होगी काउंसलिंग। Bihar में प्राथमिक शिक्षकों की नियोजन प्रक्रिया पंचायत चुनाव के बाद शुरू होगी। शिक्षकों के नियोजन के लिए विभाग ने शेड्यूल जारी कर दिया है। अब 14 दिसंबर से काउंसलिंग शुरू की जाएगी। Bihar में तकरीबन 14,000 शिक्षक पदों पर काउंसलिंग पंचायत चुनाव के कारण 12 दिसंबर तक स्थगित की गई थी। राज्य की 9,000 नियोजन में से 1,300 इकाइयों में करीब 14,000 शिक्षकों की भर्ती का काउंसलिंग शेड्यूल Bihar प्राथमिक शिक्षा निदेशालय जारी करने वाला था। इसे लेकर संबंधित जिलाधिकारियों से निदेशालय ने सुझाव भी मांगे थे, लेकिन तभी पंचायत चुनाव सामने आ गया, जिसके मद्देनजर इसे 12 दिसंबर तक के लिए स्थगित कर दिया गया। अब पंचायत चुनाव के बाद यानी कि 14 दिसंबर से नियोजन प्रक्रिया शुरू की जाएगी। 14 दिसंबर से शिक्षक अभ्यर्थी की काउंसलिंग की जाएगी। स्मार्ट प्रीपेड बिजली मीटर से फजीहत, अब बिजली कंपनी निकाल रही है समस्या का हल। Bihar में बिजली कंपनी अब स्मार्ट प्रीपेड मीटर की समस्या को दूर करने में जुट गई है। महीने की पहली तारीख को वास्तविक बिल को प्रदर्शित कराकर बिजली उपभोक्ताओं को संतुष्ट करने के लिए सॉफ्टवेयर में बदलाव करने की तैयारी चल रही है। माह पूरा होने तक बिजली खपत का बिल एक बार फिर से मिल जाएगा। आपको बता दें कि स्मार्ट प्रीपेड मीटर का बिल महीने की तीस तारीख तक हुई बिजली खपत के आधार पर तैयार किया जाता है। वहीं छब्बीस तारीख तक यह बिल क्रमवार जारी किया जाता है। आपको बता दें कि पटना बिजली आपूर्ति प्रतिष्ठान में कुल तेरह आपूर्ति प्रमंडल है। दरअसल तीस तक खपत होने वाली बिजली का बिल कंपनी 26 तारीख तक जारी करती है। इस वजह से बिजली उपभोक्ता काफी उलझन में रहते हैं। मिली जानकारी के मुताबिक सभी आपूर्ति प्रमंडलों को विपत्र जारी करने के लिए दो दिन का समय दिया गया है। पटना के बड़े स्कूलों में दाखिले की रेस, जानिए किस स्कूल का अब आ रहा है फॉर्म। कोविड 19 महामारी प्रतिबंधों में ढील के साथ कुछ निजी स्कूलों ने 2022-23 सेशन के लिए प्राइमरी सेक्शन में नामांकन के फॉर्म जारी किए हैं। अब जरूरी डॉक्यूमेंट के साथ अभिभावकों को तैयारी कर लेनी होगी, क्योंकि सभी स्कूल इस साल समय पर नामांकन प्रक्रिया शुरू कर देंगे। पिछले दो वर्षों से कोरोना के कारण नामांकन प्रक्रिया में देरी हुई है, इसीलिए स्कूलों का कोशिश है कि इस बार समय पर नामांकन खत्म हो जाए। बता दें कि नामांकन की पूरी प्रक्रिया इस साल भी ऑनलाइन होगी। इससे जुड़ी सारी जानकारी स्कूलों की वेबसाइट पर जारी होगी। कुछ स्कूल नामांकन फॉर्म ऑफलाइन मोड में भी मिलेंगे। साथ ही फरवरी तक नामांकन की पूरी प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। अधिकतर स्कूलों में दिसंबर के दूसरे हफ्ते में फॉर्म जारी कर दिए जाएंगे।
पटना में कोहरे ने दी दस्तक, हवा तेज होने से बढ़ी सिहरन। Bihar में अब ठंड महसूस होने लगी है। Bihar का मौसम अगले दो से तीन दिन शुष्क बने रहने का अनुमान है। मौसम विभाग की माने तो राजधानी पटना समेत लगभग पूरे प्रदेश में सुबह कोहरा छाया रहेगा। मौसम विज्ञान केंद्र पटना से प्राप्त जानकारी के अनुसार प्रदेश के ऊपर चक्रवाती परिसंचरण का क्षेत्र बना हुआ है, जो Bihar से झारखंड तक फैला हुआ है। इसके प्रभाव से प्रदेश के दक्षिण Bihar के कुछ स्थानों पर हल्की बूंदाबूंदी होने के साथ आंशिक रूप से बादल छाए रहने की उम्मीद है। वहीं न्यूनतम तापमान में भी एक से दो डिग्री की गिरावट का पूर्वानुमान बताया गया है। प्रदेश का न्यूनतम तापमान चौदह से सोलह डिग्री तक रहने का अनुमान है। सर्द हवाओं ने पूरे प्रदेश में सिहरन बढ़ा दी है। Bihar में झटका देगी बिजली, नए साल में कीमतों में 10 फीसदी तक इजाफे की संभावना। Bihar में महंगाई की मार झेल रहे लोगों को अब बिजली का झटका लग सकता है। Bihar में बिजली की दरें पहले से ज्यादा महंगी हो सकती है। नए साल में 10 फीसदी तक बिजली महंगी हो सकती है। बिजली कंपनियों की तरफ से सोमवार को Bihar विद्युत विनियामक आयोग के सामने सौंपी गई याचिका में सभी श्रेणी की बिजली दरें दस फीसदी तक वृद्धि का प्रस्ताव दिया गया है। Bihar विद्युत विनियामक आयोग इस याचिका पर जनसुनवाई के बाद नई दर तय करेगा, जो एक अप्रैल दो हज़ार बाईस से प्रभावी होगा। नीतीश सरकार का नया फरमान, जनप्रतिनिधियों को अब देना होगा सम्मान, खड़े होकर अफसर करेंगे सांसद और विधायक का स्वागत। अफसरशाही को लेकर सांसद और विधायक सवाल उठाते रहे हैं। यह आरोप भी लगाते रहे हैं कि राजकीय समारोह या बैठकों में उनके लिए स्थान आरक्षित नहीं किया जाता है और उनके साथ सम्मानजनक व्यवहार भी नहीं होता है। अब इस मामले में सामान्य प्रशासन विभाग ने एक निर्देश जारी किया है। प्रमंडलीय आयुक्त से लेकर जिलाधिकारियों को पत्र जारी किया गया है, जिसमें इस बात का जिक्र है कि Bihar में जनप्रतिनिधियों को सम्मान देना अनिवार्य होगा। अफसरों को सांसदों और विधायक का अभिवादन करना होगा। माननीय से मुलाकात के बाद बाहर तक छोड़कर आना होगा। Bihar में अफसरशाही का मुद्दा अक्सर उठता रहा है। अधिकारियों द्वारा बदसलूकी की शिकायत सांसद और विधायक करते रहे हैं। विधानसभा में भी इस दौरान यह मुद्दा उठाया गया था। बीते दिनों Bihar के मंत्री मदन सहनी ने तो अफसरों के व्यवहार से नाराज होकर इस्तीफे की पेशकश तक कर दी थी। मिली शिकायतों को ध्यान में रखते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अधिकारियों के लिए गाइडलाइन भी जारी की है। Bihar सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी पत्र में बताया गया है कि सरकारी कर्मचारियों या पदाधिकारियों को सांसद सदस्यों और राज्य विधानमंडल के सदस्यों के साथ विनम्रता और शिष्टाचार का बर्ताव करना चाहिए। उनकी बातों को धैर्यपूर्वक सुनना और उन पर ध्यानपूर्वक विचार करना चाहिए। बिहटा के एसिक हॉस्पिटल में अब होगी मेडिकल की पढ़ाई, एमबीबीएस की 100 सीटों के लिए होगा नामांकन। बिहटा के एसिक हॉस्पिटल में सत्र 2020-21 से 100 सीटों के मेडिकल कॉलेज को शुरू करने की अनुमति दी गई है। राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग ने एमबीबीएस की पढ़ाई शुरू किए जाने को लेकर अनुमति पत्र जारी किया है। बीजेपी सांसद और पूर्व केंद्रीय राज्य मंत्री रामकृपाल यादव को इसकी जानकारी दी गई है। राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान आयोग की ओर से यह बताया गया है कि इसी साल से बिहटा स्थित ईएसआईसी हॉस्पिटल में एमबीबीएस की 100 सीटों के लिए नामांकन होगा। मेडिकल कॉलेज खोलने की मंजूरी देने पर सांसद रामकृपाल यादव ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव के प्रति आभार व्यक्त किया। तो आज के सुर्खियों में बस इतना ही। Bihar से जुड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और साथ ही साथ अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।